बठिंडा मिलिट्री स्टेशन पर इंसास राइफल से फायरिंग का शक, बेहद घातक है इंसास राइफल। कारगिल युद्ध में मचाई थी तबाही। पंजाब के बठिंडा में बुधवार की सुबह एक बड़ी घटना को अंजाम दे दिया गया। यहां के मिलिट्री स्टेशन में एक अज्ञात हमलावर ने फायरिंग कर दी। इस फायरिंग में चार जवान शहीद हो गए। इस घटना की जांच जारी है। शुरुआती जांच में ये पता चला है कि इस फायरिंग में इंसास राइफल का इस्तेमाल किया गया है। ऐसा शक इसलिए किया जा रहा है कि इस मिलिट्री स्टेशन से दो दिन पहले इंसास राइफल की चोरी हो गई थी। इस फायरिंग के पीछे की वजह जांच पूरी होने के बाद ही मालूम चलेगी, लेकिन इससे पहले जानते हैं कि इंसास राइफल कितनी घातक है। दरअसल इंसास एक लाइट मशीन गन है। इसका इस्तेमाल भारतीय सेना, अर्धसैनिक बल और कई राज्यों की पुलिस करती है। इंसास को इंडियन स्मॉल आर्म्स सिस्टम कहा जाता है। इंसास राइफल को पहली बार उन्नीस सौ नब्बे में भारतीय सेना में शामिल किया गया था। इंसास की खूबी ये है कि ये सिंगल शॉट और तीन राउंड का बर्स्ट फायर करती है। इससे एक मिनट में छह सौ पचास गोलियां दागी जा सकती हैं। इसमें बीस से तीस राउंड की मैगजीन लगती है। वहीं इस गन की मजल वेलोसिटी नौ सौ पंद्रह मीटर प्रति सेकंड है। इसकी रेंज चार सौ मीटर तक मानी जाती है। कारगिल युद्ध में भी इसने अपनी अहम भूमिका निभाई थी। इस राइफल से भारत के सैनिकों ने सैकड़ों पाकिस्तानी घुसपैठिए मार गिराए थे। इतने गुण होने के बावजूद इसके कुछ नेगेटिव पॉइंट भी हैं। इसकी सबसे बड़ी खामी ये है कि लंबी रेंज के लिए इसे अप्रभावी माना जाता है। यही एक वो वजह है जिससे भारतीय सेना और देश के अर्धसैनिक बलों से इसे धीरे धीरे रिटायर किया जा रहा है। इंसास राइफल की जगह अब A K forty seven, A K two zero three assault rifle का इस्तेमाल किया जाने लगा है। ये सभी हथियार इंसास राइफल से काफ़ी ज़्यादा हाईटेक हैं, फिर भी इसे आज भी बेहद घातक हथियार माना जाता है। वहीं बठिंडा फायरिंग से पहले मिलिट्री स्टेशन से एक इंसास राइफल और अट्ठाईस राउंड गोलियां चोरी होने की बात कही जा रही है। शुरुआती जांच के मुताबिक बताया जा रहा है कि हमलावर सादे कपड़ों में था और फायरिंग के बाद वो अंधेरे का फायदा उठाकर फरार हो गया, जिसके तुरंत बाद मिलिट्री स्टेशन को सील कर दिया गया और इससे जुड़ी आवश्यक कार्रवाई चल रही है। हालांकि इस फायरिंग को आतंकी हमला होने से पंजाब पुलिस ने खंडन कर दिया है, क्योंकि फायरिंग के बाद से ही इसका आतंकी हमला होने पर शक जताया जा रहा था। फिलहाल अभी तक हमलावर का पता नहीं चल पाया है। वहीं इस इलाके के सिविलियंस को घरों में रहने की सलाह दी गई है। इस खबर में बस इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।